Hello friends, Surin solid constructions में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएँगे और बताएँगे कि ये जो हम बीम ढाल रहे हैं वो कैसे ढाला जाता है और उससे पहले जो फ्रेमवर्क होता है रॉड का वो कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इसमें कितने mm का रॉड लगा हुआ है। ये देखिए, ये जो है ये प्लिंथ बीम है।
और ये जो पिलर्स है वो दोनों में 12 mm की रॉड लगी हुई है।
दो रिंग्स के बीच की दूरी है वो 6 से 8 इंची की दी हुई है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जितने भी रिंग्स रखे गए हैं उसे हल्का सा तिरछा यानी कि 90 डिग्री में ना करके हल्का सा उसे झुका कर रखा गया है। पर यहाँ पर मिस्त्री ने थोड़ी सी गलती कर दी है और कुछ ज़्यादा ही झुका दिया है। हाँ, 90 डिग्री में नहीं रखना चाहिए उसको, लेकिन इतना भी ज़्यादा टिल्ट ज़रूरी नहीं है।
दूसरी बात जो ध्यान देने वाली है वो है जो रिंग की कनेक्शन वहाँ पर हो रही है, जहाँ पे जॉइंट्स है, उसको एक ही सीधाई में ना रखें, मतलब कि उसे ऑल्टरनेट रखें। इस बार इस रॉड की तरफ रखा है तो दूसरे वाले में दूसरे रॉड की तरफ रखें। इससे क्या होगा कि स्ट्रेंथ बनी रहेगी और एक ही जगह जोड़ नहीं पड़ेगा। यहाँ पर मिस्त्री ने बिल्कुल सही काम किया है और उसने ऑल्टरनेट ही रखे हैं जॉइंट्स को।
तो आप देख सकते हैं रिंग जो है इसमें 10 mm की
पर आप चाहें तो 8 mm की रिंग भी डाल सकते हैं। अब देखिए, जब इसे खड़ा किया गया है, जब हमने स्टील बार को अच्छे से फ्रेम बनाकर उसको खड़ा कर दिया पिलर के लिए, तो एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि इधर और इधर लेफ़्ट और राइट साइड में दीवार रखी गई है। तो ये सबसे बड़ी बात होती है कि जब भी आप ब्रिक वर्क यानी कि जो दीवार है उसके बीच में या फिर कॉर्नर पे अगर आप पिलर डलवाते हैं तो पिलर को पहले ढाल करना छोड़ दें। दोनों तरफ से आप पहले ईंट की दीवार खड़ी कर लें और उसके बाद जो है आप पिलर ढालें। उससे क्या होगा ना कि ईंट को है वो अच्छी तरह से पिलर वाला जो मसाला है वो ढंग से पकड़ लेगा। तो अब चलिए देखते हैं कि कैसे मिस्त्री काम करके और पिलर को जो है अच्छे से इसमें पटरा लगा रहा है। तो देखिए, दोनों तरफ से आप तो देख सकते हैं कि दीवार जो है दीवार खड़ी कर दी गई है। अब रह गया पटरा का
बचे हुए दो तरफ से पटरा लगा देंगे और उसके बाद मसाला उसमें डाल देंगे। तो देखिए, पटरा को लगाने के लिए सबसे पहले पटरे में दो छेद की है, उसमें इन्होंने वायर को डाल दिया है और इस वायर को वो जो बीम है, जो पिलर है, उससे वो टाइट करके बांध देंगे। तो इससे क्या होगा कि दोनों तरफ जो है पटरा का सेटरिंग हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरह से इन्होंने बांध दिया, इसे एकदम टाइटली बांध देंगे। ये देखिए, तो तार को टाइटली बांध दे रहे हैं ये बीम में, पिलर में। और ये देखिए, दोनों तार को इस तरह से करके टाइटली बांध दिया इन्होंने।
ताकि पटरा जो है वो खुलकर गिर ना जाए जब मसाले का लोड पड़े तब। अब इसे देखिए, अच्छी तरह से इन्होंने इसे नीचे से भी और ऊपर से भी दोनों जगहों से काटी से छेद करके उसमें वायर घुसा के एकदम टाइटली बाँध दिया है। एक तो नीचे बांधा था इन्होंने, अब ये ऊपर की तरफ़ भी दो काटी से छेद किया और उसके बाद इसमें टाइटली तार को घुसा कर और फिर इसे बाँध दिया है। अब बारी आई है मसाला भरने की तो उससे पहले इसमें पानी से अच्छी तरह से भिगो लिया गया है। तो देख सकते हैं आप, पानी को भिगा लेने के बाद इसमें मसाला डाल दिया गया और मसाला डालने के बाद करनी या फिर लंबी किसी स्टिक के मदद से जो मसाला है उसको गोद कर नीचे कर दिया जाएगा, ताकि जो है कहीं पर भी एयर ना रखे, एयर ना पकड़े, किसी भी जगह में स्पेस।